नमस्कार दोस्तों, मैं dr Charu Mudhar आप सभी का शो Naye saal Naye sitaron में हार्दिक अभिनंदन करती हूँ। इस साल हम बात करेंगे साल 2024 हमारी 12 राशियों पर क्या प्रभाव डालने वाला है, क्या है आपकी राशि और क्या सौगात लेकर आ रहा है 2024 आपके साथ। जैसे जैसे साल बढ़ता है, जैसे जैसे हमारा जो कैलेंडर का ईयर है वो चेंज होता है, हमारे जो ग्रह हैं उनके गोचर होते हैं, हमारी ज़िंदगी में एक नई उम्मीद जाग जाती है। हम चाहते हैं कि जो काम हमने पिछले साल अधूरा छोड़ा था, जो हमारी मनोकामना पिछले साल पूरी नहीं हुई थी, जो हमारी इच्छा थी उस अनुसार हमें फल नहीं मिला था, तो आने वाला वर्ष वो फल, वो सौगात हमारे लिए लेकर आए। तो 2023 ख़त्म होने के साथ साथ अब 2024 शुरू हो रहा है और देखते हैं क्या होने वाला है 12 राशियों पर इसका प्रभाव और जो आपकी उम्मीदें हैं, क्या आपकी उम्मीद पर ये 2024 खरा उतरेगा। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं, 2024 जो है ये शनि प्रधान एक साल है, क्योंकि 2024 का जो अंकों का जो गणना है, जो टोटल है वो 8 नंबर है, तो वो शनिदेव का, का शनि देव प्रधान जो है वो साल रहने वाला है। साथ ही साथ शनि देव 2024 में अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ राशि में विराजमान रहने वाले हैं पूरे साल। प्रोग्राम शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ बहुत ही महत्वपूर्ण गोचर जो इस साल के हैं। सबसे पहले तो देव गुरु बृहस्पति, गुरु बृहस्पति जो हैं वो सब शुभ कार्यों के कर्ता धर्ता हैं। Guru is the planet of blessing. और जो देव गुरु बृहस्पति हैं वो मई तक जो हैं वो मेष राशि में हैं। मई की शुरुआत में वो 2025 में वृषभ राशि में अपना गोचर करेंगे। शनि देव जो हैं वो 29 मार्च 2025 तक कुंभ राशि में है, उसके बाद वो मीन राशि में गोचर करेंगे। राहु देव का गोचर जो है वो हमारे मीन राशि पर रहने वाला है इस साल, और केतु देव का गोचर जो है वो कन्या राशि में रहने वाला है। साथ ही साथ जो शनि देव है वो वक्री होंगे अभी 15 जून 2024 से लेकर 30 नवंबर 2024 तक शनिदेव जो हैं वो वक्री होने वाले हैं। देव गुरु बृहस्पति जो हैं वो 9 अक्टूबर 2024 से लेकर 4 फरवरी 2025 तक वक्री रहने वाले हैं। तो अब साल की शुरुआत हो रही है। अभी बुध वक्री हैं जो कि 2 जनवरी 2024 तक वक्री रहने वाले हैं, उसके बाद होंगे मार्गी। तो अब जानते हैं 2024 का क्या प्रभाव पड़ने वाला है हमारी 12 राशियों पर। सबसे पहले मैं आपको बता दूं, सबसे पहली राशि जो हमारी आती है वो मेष राशि आती है। मेष राशि का जो कारक ग्रह है वो मंगल है। मेष राशि में सूर्यदेव उच्च का फल प्रदान करते हैं और शनिदेव नीच का फल प्रदान करते हैं। मेष राशि के जो जातक होते हैं हमेशा जल्दबाजी में रहते हैं, दिमाग के बहुत तेज़ होते हैं, गुस्से के बहुत तेज़ होते हैं और कहीं ना कहीं का, कोई भी कार्य अगर वो करना चाहते हैं तो उसे बहुत ही जल्दी परिपूर्ण करना चाहते हैं और उसका फल भी बहुत जल्दी चाहते हैं। तो मेष राशि वाले जातक जो हैं, जो हमेशा जल्दी में रहते हैं, मंगल की जो ये मूल त्रिकोण राशि है, मतलब मंगल देव जो है इसमें अच्छा फल प्रदान करते हैं। कैसे जाने वाला है 2024 मेष राशि वाले जातकों के लिए? तो साल की शुरुआत में जो बृहस्पति देव है आपके पहले घर में विराजमान है, आपकी राशि पर उनका गोचर चल रहा है। तो इसमें अगर आप संतान प्राप्ति की कामना करना चाहते हैं, अगर आपके विवाह में कोई विलंब है, देरी है, कोई परेशानी है, तो वो दूर हो सकती है और भाग्य आपका दे सकता है अच्छे से साथ। शनि देव आपके लाभ के भाव में बैठे हुए हैं, पर स्लो रिजल्ट देंगे, आपको पुश करेंगे, आपको वो और धक्का देंगे कि आप और मेहनत करो। केतु देव के जो गोचर है आपको कोई ना कोई धार्मिक यात्रा, धार्मिक खर्चा ज़रूर कराएगा। और राहु देव आपको इस साल अपने जो दुश्मन है उनके ऊपर विजय प्राप्त करने की आपको क्षमता देंगे। साथ ही साथ आपने अपने जो स्वास्थ्य है उसका ख्याल रखना है, क्योंकि कोई ऐसी बीमारी जिसका आपको पता लेट चले या उसके डायग्नोसिस गलत हो, उससे रिलेटेड भी आपको प्रॉब्लम आ सकती है। गुरु के गोचर को लेकर आगे बढ़ते हैं। जैसे जैसे गुरु देव गुरु बृहस्पति गोचर करेंगे, आपके जो अपने रिश्ते सुधार, आपसी संबंधों में सुधार हो सकता है। आप अपने परिवार के साथ समय, अच्छा समय व्यतीत कर सकते हैं। धन भाव में भी आपके वृद्धि हो सकती है और आप अपनी फैमिली के साथ अच्छा समय जो है वो स्पेंड करेंगे। साथ ही साथ आपके लिए ये जो 2024 है वो ये बोल रहा है कि आप अध्यात्म की तरफ आगे बढ़ें, अपनी जो इच्छाएं हैं उनको थोड़ा सा कम करें और अपने आप को प्रभु के चरणों में समर्पण करें, तो आपको मोक्ष की प्राप्ति की तरफ एक कदम और आगे बढ़ने को मिल सकता है। अब बात करते हैं वृषभ राशि के बारे में। वृषभ राशि के लिए 2024 हमारे को क्या कहना चाह रहा है? 2024 वृषभ राशि वाले जातकों के लिए सबसे पहले मैं बता दूं, वृषभ राशि के जो कारक ग्रह हैं वो है शुक्रदेव, और वृषभ राशि में जो चंद्रमा हैं वो उच्च के होते हैं, उच्च का फल प्रदान करते हैं। तो वृषभ राशि के लिए जो हम एक गोचर की बात करते हैं, क्योंकि गुरु अभी आपके 12वें भाव में हैं, आप बहुत ही सोच समझकर अपनी वाणी का प्रयोग करें। गुरु 12वें भाव में एक ब्लेसिंग की तरह होते हैं कि जो आप बोलें वो सत्य हो सकता है। तो सिर्फ अच्छे विचारों पे ध्यान दें। किसी ने आपका दिल दुखाया है, क्योंकि आ, आपका चंद्रमा जो यहाँ पर है एग्जॉल्टेड है, तो क्योंकि चंद्रमा यहाँ पर उच्च है, किसी ने आपका दिल दुखाया है, तो आपको वो चीज़ भूलने में या आपको वो चीज़ हमेशा अपने दिमाग में रखने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही साथ शुक्र मालिक होने की वजह से वृषभ राशि वाले दिखने में अट्रैक्टिव होते हैं, उनकी आकर्षण शक्ति जो है वो अच्छी होती है, लाइफ में सारी लग्जरी मिलती है, एक अट्रैक्टिव फेस के मालिक होते हैं। तो गोचर के अंदर बात करते हैं आपके जो जुपिटर हैं, जो देवगुरु बृहस्पति हैं, वो लगन में आ जाएंगे मई मई में, तो वहाँ पर आपके जो काफ़ी रुके हुए काम हैं, आपके करियर से संबंधित, आपके जो ट्रैवलिंग से संबंधित, आपका नवम को वो एक्टिवेट करेंगे तो आपको वहाँ पर होगा लाभ। साथ ही साथ आपके लिए आपके अगर आप करियर में कोई प्रमोशन चाहते हैं, अगर आप करियर के अंदर कोई नई अपॉर्चुनिटी चाहते हैं, तो ये साल भी आपके लिए काफ़ी अच्छा जाने वाला है उस माध्यम से। राहु के गोचर से अचानक चीज़ों के होने से आपने बचना है, बट साथ ही साथ एक राजयोग जैसी स्थिति बन जाएगी जहां पर अगर आप रिसर्च कर रहे हैं तो भी फ़ायदा है, अगर आप कहीं बाहर भ्रमण करना चाह रहे हैं तो भी फ़ायदा है। केतु के गोचर की वजह से आपको कहीं ना कहीं थोड़ा सा अपने स्वास्थ्य में, अपने पेट से रिलेटेड परेशानियों का, बाई का ध्यान रखने की आपको ज़रूरत है। Stomach related issues, digestive issues में आपको प्रॉब्लम हो सकती है, तो उस चीज़ का आपको रखना है खास ख्याल। आपके लिए ये साल अगर आप कोई मकान, आप कोई प्रॉपर्टी देख रहे हैं तो उसमें जल्दबाजी नहीं करनी है, अभी आपको वेट करना है। जब देवगुरु वापस से वक्री होंगे तो आपने ऐसी कोई प्लानिंग करनी है, तो आपने कोई शुभ खर्चा जो आप अपने शादी पर करना चाहते हो या अपने मकान पर करना चाहते हो, तो आपने ऐसा कोई शुभ खर्चे की तरफ आगे बढ़ना है। साथ ही साथ आगे बढ़ते हुए मैं आपको बता, अब बात करते हैं मिथुन राशि के बारे में। मिथुन राशि के जो जातक होते हैं वो बुद्धिमान और बातों के धनी होते हैं, अपनी रोमांचक बातों से सबका दिल जीत लेते हैं, क्योंकि इस राशि के स्वामी हैं बुध देव। तो बुध देव क्या बुद्धि के कारक और बुद्धि के कारक तीव्र बुद्धि प्रदान करते हैं। मिथुन राशि पर राहु देव का जो प्रभाव है वो अधिकतम अधि शुभ माना जाता है कि राहु देव जो हैं मिथुन राशि पर अच्छा प्रभाव डालते हैं। तो मिथुन राशि वाले जातकों के लिए कैसा जाने वाला है 2024? सबसे पहले तो अगर आप फॉरेन रिलेटेड, आप विदेश रिलेटेड कोई भी काम करना चाहते हैं, किसी कारणवश विदेश जाना चाहते हैं, अपने घर से दूर आपके जाने की संभावना बहुत अधिक बढ़ सकती है। घर में मन ना लगना, आपका विदेश से कोई संयोग बनना, अगर आपके कार्य में आप विदेश को विदेश से संबंधित कोई कार्य करना चाहते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा टाइम है। राहु आपके जो कुंडली में राहु महाराज विराजमान हैं वो कहीं ना कहीं ऑफिस में कंटिन्यूस पॉलिटिक्स देंगे, पर आपको इतनी तीव्र बुद्धि आपका इतना साथ देंगे कि आप उस ऑफिस पॉलिटिक्स से बहुत अच्छे से बच सकते हैं, आपको उससे कोई परेशानी नहीं होएगी। साथ ही साथ शनि देव जो है वो भाग्य उदय करेंगे, आपकी मेहनत का जो है फल मिलेगा, थोड़ा सा धीरे मिलेगा पर मिलेगा अवश्य। कहीं ना कहीं आपको जांघों से रिलेटेड प्रॉब्लम, मांसपेशियों से रिलेटेड प्रॉब्लम हो सकती है, तो उस चीज़ का मिथुन राशि वाले जातकों ने ख्याल रखना है। नौकरी में परिवर्तन हो सकता है, नौकरी में मन ना लगना आपका कारण बन सकता है कि आपके करियर के अंदर उतार चढ़ाव बने रहेंगे। साथ ही साथ आपका जो अभी गुरु का गोचर है वो आपको धार्मिक खर्चों की तरफ, धार्मिक यात्राओं की तरफ खींचेगा, तो आपने अपने आप को रोकना नहीं है, आपने आगे बढ़ना है ताकि आप अपने अध्यात्म से अपनी मनोकामना पूर्ति करें। ये साल अध्यात्म के लिए बहुत अच्छा है, तो आपने अपने आप को रोकना नहीं है, आपने अपने आप को अध्यात्म की तरफ लेकर जाना है, समर्पण करना है। धार्मिक यात्राओं से आपको हो सकता है विशेष लाभ, धार्मिक खर्चे आपके हो सकते हैं। ये साल अगर आप अब कोई भी धार्मिक यात्रा करने जा रहे हैं तो उसका आपको बहुत ही शुभ फल प्रदान होगा। मई के बाद आपकी सभी धार्मिक यात्राओं की तरफ और ज़्यादा रुचि बढ़ सकती है।